ही हाई हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब वेलकम तुण तुन एकड़मी तुरागहत आपसब प्रक्रां का अब्यें अबीक्ण सब अच्छे होंगे उम्मीद ऐस अच्छे होंगे योट्यूब के चिनल पर नकड़्मी और और पेश चिलाए पर सबका स्वागत हैं सबका क्या पढ़ने वाले हैं आज आज हम पढ़ेंगे अपना बाईलो जी का नेक्स चैप्टर इसमें हम बात करेंगे सेल्स की यानि के कोशिकाओं की तो जो भी आपके सवाल हैं आप लोग मुझसे पूछते रहिएगा उम्मीदे सब मस चल लाओगा हैपी होली सबको मेरी तरफ से होली की बहुत-बहुत शुब काम ना है तो चलते हैं धीरी-धीर आगे चलेंगे आगे बढ़ेंगे अभी बच्चे नहीं आये थोड़े से हमारे तो धीरी-धीरे बच्चे आएंगे तो फिर हम चलेंगे आगे तब तक मैं थोड़ा सा अपने बारे में बता दूँ आप लोगों को मास्टर्स पूरा किया था चार साल से पॉलिटी एक सिस्थी साइंस जनल साइंसी सब पढ़ा रहा हूं मैं यूपीस्ती के लिए पढ़ाता हूं आरकेस्ती के लिए पढ़ाता हूं दस जार से ज्यादा कैसे हैं आप सबसे बहूं पर समया और कियसी होनी चाहिए क्या सोचते अप इसके बारे में वड़ा सवाब हैं आपके तरीकर दिए एक ये जरुरी हैं कि के स्ब्कों गूर्णिग सब सबको गुड मॉर्निंग मुकेश जी आपको भी गुड मॉर्निंग सेखावत जी आपको भी गुड मॉर्निंग एपी ओल ली एन सीकूप नहीं बात यह है कि हमारे कुछ बच्चे सब्सक्राइब होना चैये ुट अ हम प्रका सिशी करिए कि हम Hailand चलेंगे ठीक है mcqs रखेंगे हर संडे मतलब जितना भी हम पढ़ेंगे उसका रिवीजन और उसके mcqs 50 mcqs 40 mcqs जितने भी हो सकते हैं मैक्सिमम वो संडे में कवर करेंगे तो ऐसा हमने प्लान बनाया है सामने प्लान बनाया है ठीक है करते हैं चरेंगो में आपको थोड़ा सा मैं बता दू सकस्क्रेशन के बारे में जहां पर आपको live class मिलती है test reach मिलती है quiz मिलते है doubt clearing session मिलते है ठीक है आप लोग बस एक काम क्या करें कि यह जो on academy की app है हमारी और classes भी होती है जैसे 11 बजे polity की class होती है ठीक है 8 बजे शाम को history की class होती है history वाली यह free अभी यह सब के लिए आप सब लोग आया करें और 7 बजे हम question discuss करते है polity के history के हमारे current affair के तो आप लोग इसमें भी आया करें आप coming course बहुत सारे आने वाले हैं test reach मिलेगी अगर हम एक idea लगाएं तो सिर्फ 17 रुपे per day के हिसाब से आप अपने कोई भी हो आप घर से पढ़ सकते हैं ठीक है और subscription भी बहुत सस्ता है मैंने बताया भी 525 रुपे per month बातर जिसमें आप मैं लोग 10% discount के बाद आपको 525 रुपे per month मिलेगा चली start करते हैं class को अपनी मुस्ते जुणने क्लिए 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 करना है एक बार इस map को देखें यह map है क्या यह कोशिका का map है यानि के sales का map है वई ठीक है तो अब हमें इसे ही समझना है कि यह इसे क्या बोलते हैं वई इसे इसे क्या बोलते हैं ठीक है इसे क्या बोलते हैं यह अंदर क्या है इसके ये सब चीज क्या है और ये क्या भरा हुआ होता है इसी को समझने की कोशिश करेंगे आज की क्लास में हम ठीके सलेबस के सभी टोपिक कवर हो जाएं और जो भी पढ़े वो सीधे दिमाग में स्टोरी की तरह से हो जाएं बिलकुल बेफिकर रहे हैं आप गारगी जी आए आपका भी स्वागत है मनीश जी आप इससे बेफिकर रहे हैं कि जो मैं पढ़ाने वाला हूँ वो आपको सब कुछ बढ़िया से समझ में आएगा चलिए स्टार्ट करते हैं तो को सबसे पहले बात करते हैं इसके इंडूड से सेल्स के आए alley चोटास सबसे चोटा एक शरीर का इस्स हे सबसे चोटा हिस्सा है यह मल्टिपल सेल्स मिलके टीशूज बनाएंगे multiple tissues मिलके multiple cells मिलके tissues बनाएंगे और यही tissues मिलके फिर अंग बनाएंगे अंग बनाएंगे अब आप समझ सकते हैं कि इनसान की ये किसी भी जीव की सबसे छोटी हिकाई को हम कोशिका बोलते हैं सबसे पहले कोशिका की खोष 1665 में की गई थी रुबर ठुकने की थी और इसकी जो पढ़ाई जब हम कोशिका के आया discussion करता हैं कोशिका को पढ़ते हैं उससे cytology बोलते सबसे समझने की कोशिका बहुत सरी कोशिका ये मिलके उत तक बनाते हैं उत तक टिशूज बनाते हैं जैसे आपका इसकिन का टिशूज है ठीक है जैसे आपके इसकिन गाल के टिशूज है ये सारे मिलके टिशूज बनाते हैं ये टिशूज जब बहुत सारे मिल जाते हैं तो और्गन बनाते हैं हिस्सा बनाते हैं यानि के अंग बनाते ह अंग को ये सारे अंग मिलके औरगन सिस्टम बनाते हैं जैसे नर्वस सिस्टम जैसे डाइजेसिस सिस्टम और ये सारे सिस्टम मिलके पूरे मानो शरीर की रशना करते हैं एक इंसान बनाते हैं जीता जागता इंसान तो मेरी बास समझ माई इतनी बिल्कुल किलियर रखिएगा सेल्स सबसे छोटी होती है सेल्स जादा बहुत सारी सेल्स मिलके टीशूज बनाते हैं यही टीशूज जब बहुत सारे हो जाते हैं और और और्गन्स मिलके सिस्टम कंप्लीट जेनरेट करते हैं और यही बहुत सा सिस्टम मिलके नर्वा सिस्टम इसके अंदर मतलब हड़िट वाला असी कि पिर औरिवने unnecess बनाते हैंंों क जनम को जनम बनते हैं कि क्या समझ माया हमें सबसे छोटी मानों शरीर की जो इकाई है वो कोशी का है बीना कोशी का कि उसके शरीर करने नहीं हो सकता चलिए इतना हमने समझ लिया अगले समझने के बाद क्या देखते हैं हम जो कोशी का है यानि के जो ये कोशी का है ये खुद एक जीव है ये जीवी थे इसलिए हम क्या हम क्या देखते हैं कि जो इनसान बूड़े होने लगते हैं उनके शरीर की खाल थोड़ी से डाउ के मर जाती हैं यह सेल्स भी होती है यह पूरा एक कम्प्लीट जीव है ठीक है मानो शरीर में खर्बों के साफ से कोशिकाई होती है खर्बो, हाथ की कोशिकाई अलग हैं, पेर की कोशिकाई अलग हैं, दिमाग, हमारी जो मतलब मसल्स की कोशिकाई अलग हैं, गाल की कोशिकाई, आख की कोशिकाई, जीब की कोशिकाई, यह सब अलग-अलग होती हैं, जो आकार में भी अलग हो सकती हैं, और स्ट्रक्चर में हो सकती इनका शेप बहुकोशी का से मिलके बने होते हैं यह बढ़ा इंट्रेस्टिंग सा मतलब के एक ऐसा जीव जो सिर्फ एक कोशिका से मिलके बना है कम्प्लीट कोशिका वो ही है उसकी जिन्देगी की उसे एक कोशिके जीव बोला जाता है और जो बहु कोशिके जीव होते हैं उन्हें जिसमें बहुत सारी हमारे कोशिका हैं मिलती हैं जैसे इनसान हुआ और जा एक कोशी के जिऊ आपको यह समझ हाई गा मैप है क्या देखें वड़ी यह जो क्या है यह एक कोशीक जीऊ है ही सिंगल कोशिका ने मिल्के बनाया है बैनिफिट गया क्या होगा इसका के एक कोशी के जीव है तो ये सारे काम करेगा जो बहु कोशी जीव करता है और सिंगल है तो इसका कोई निशित आकार नहीं है ये अपना आकार बदलता रहेगा अपना जो कोशी का है जब हमारा सिंगल सेल्स हो गई तो ये किसी भी तरीके से अपना आकार बदल देगा छोड़ा हो जाएगा बड़ा हो जाएगा छोटा हो जाएगा ये अमीबा की खासिया थे कि इसका कोई भी निश्यताकार नहीं है अमीबा का बात समझवाई भई गुड मोर्निंग आशा जी गुड मोर्निंग आशा जी ठीक है आगे देखते हैं अमीबा के बारे में पूरा सा और देख लेते क्योंकि अमीबा से कोशन्स पूछा जाता है अमीबा में स्योडो पोडिया जिसका आर्थे स्योडो का अर्थे पूढिया का अर्थे पेर मतलब इसके पेर नहीं होते अब पेर नहीं होते पेर से क्या मतलब है यहां पर इसका कोई generiate इसका कोई टॉइस एक बिद sane यह यह जिस टाइप में बदलना चाहे उस टाइप मैं बदल सकती है क्यों उसके बाद अमीबा एक सोतंत्र अस्तिमेक सक्षमेक पूर्ण विक्सित प्रानी है मतलब complete है ये भी भले ही एक कोशिक हो इससे फरक नहीं बढ़ता लेकिन complete जीव है कोशिकाओं का आकार सामाने रूप से गोल होता है बिल्कुल ये जो कोशिकाओं हैं हमारी ये लग बग गोल जैसी होती है प्रोटोप्लाजम कोशिकाओं के जीवित पदार के रूप में जाना जाता है जो इसके चार उत्रा भरा होता है उसे साइटोप्लाजम या या प्रोटोप्लाजम के नाम से जानते है कोशिकाओं में परमानु पदार्थ होता है नूकलियस होता इसके अंदर ये ये बई ये तब परमानु जिली के बिना कोशिकाओं को प्र्यूकूरेटिक, यानि के एक और सेल्स होती है, एक और सेल्स होती है, यहाँ पर हम क्या देखते हैं मैं अभी बताँगा इस कान्सेप्ट को इसे छोड़ दो भी इसे अभी बताता हूँ, चिके ये क्या किरा आगे एक पर्मानु जिल्ली के साथ अच्छी तरीके से संगठित नाभिक वाली कोशिकायों को युक्रेटिक बोलते हैं इससे भी बात करेंगे इसकी भी बात करेंगे इसे कल के लेक्चर में देखेंगे क्योंकि यहां अगर मैंने बताया तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर बिना नाभिक वाली और नाभिक वाली जिल्ली में क्या डिफ्रेंस है तो इसे हम कल समझेंगे देखने कोशिका देखो भाई एक complete कोशिका को इस मेप से समझने से बह्तर है कि हम एक छोटा आ समेप बना ले चोटा सा मेप पढ़ेंगे हम कल को इसकी डिटेल पढ़ेंगे हम ठीक है समझ ध्यान से समझेगा देखो सबसे पहले बात करते हैं ये क्या है ये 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 हमारी कोशी का जिल्ली ये सेल मेंब्रेन सेल मेंब्रेन या कोशी का जिल्ली जो सबसे बहार होती है सबसे बहार होती है ठीक है दूसर इसके अंदर जो भरा है यह इसे क्या बोलते हैं कोशी का द्रव्य या साइटो प्लाज्म साइटो प्लाज्म या कोशी का द्रव्य जो इसके अंदर भरा हुआ है उसके बाद यह यह हो गई नाभिक जिल्ली नाभिक जिल्ली और इसके अंदर जो है यह नाभिक यानिके नू कि एक सेल में basically cytoplasm होता है cell membrane होती है nucleus membrane होती है और nucleus होता है बस अभी इसके अलावा हमें कुछ भी नहीं जाना आज के lecture के लिए देखते हैं वई कोशीका का मूल भाग कोशी का जिलिय कोशी का दरव्यो ना भी होते हैं बिलकुल ये बताया मैंने भी अभी बताया बिल्कुल यानि कि इसके मुख्य भाग जो है ये मुख्य भाग है ये मुख्य भाग है और ये मुख्य भाग है कोशी का जिल्ली को प्लाजम जिल्ली के रूप में भी जाना जाता है बिल्कुल बताया मैंने ये जो कोशी का जिल्ली है इसे प्लाजम जिल्ली के नाम से भी जाना जाता है ये जरजरी टाइप की होती है जरजरी से क्या मतलब है छेद होते हैं इसमें इसमें सुराख होते हैं क्या होता है उससे कुछ पदार्थ ये कुछ सामगरी अंदर भी जा सकती है और बाहर भी आ सकती है जिसे एक इंसान को पसीने का आना तो ये पानी के मोलिक्यूल्स को अंदर करती है और बाहर करती है जर जरी होने की वजए से सेल्स टीक है? यद रखेगा यद रखेगा, उसके बाद आकर क्या के रहा है? केंद्र में केंद्री घरे गोले की सनचना के नाविक की रोप में जाना जाता है बिल्कुल बताया मेने भी, है यह नाविक है नाबिक और कोशी का जिली जैसा उपर छवी में दिखाया गया है जेली जैसा पदार्थ होता है जिसने साइटोप्लाजम बिल्कुल बोला साइटोप्लाजम भरा होता है चारू तरफ जो इसके भरा होता है यह साइटोप्लाजम कहलाता है साइटोप्लाजम का क्या मतलब है कोशी का दरव यह कोशी का दरव की याद रखेगा बई ठीके कोशी का के विभिन अव्याओ साइटोप्लाजम यानि के इसके अंदर साइटोप्लाजम जो है हमारा इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़े होती है जैसे माइक्रो कंडिया गोलजी निकाए और राइबोसोम इन्हें हम कल देखेंगे यह क्या मसला है क्या खेले इसका क्या काम होता है इनका क्या जरूरी है इसमें यह सब चीज़ हम कल देखेंगे फिलाल यह मेप देखें कि हमने क्या देखा यह कोशी का जिल्ली होती है यह नाभी के जिल्ली होती है यह साइटो प्लाजम होता है यह नाभी होता है और इसे कंप्लीट को क्या बोलते हैं कोशी का बोलते हैं क्या बोलते हैं कोशी का बोलते हैं आगे देखते हैं मद्य भाग में इस्तीद लगबग गोलकार आकार में नाभिक होता है ये लगबग गोलकार होता है नाभिक एक जरजरी जिल्ली द्वारा साइटोप्लाजम से अलग किया जाता है नाभिक जिल्ली के रूप में जाना जाता है मतलब ये जो वाली जिल्ली है न ये ये भी हमार जर जरी होती है डाटा जो हमारा कुछ भी अपदार्स होते हैं वोभी इसके अंदर जाते रहते हैं बाहर निकलतेरे हैं स्थाइटोप्लाजम सा अलग हो जाती है यह नाबिक के अंदर पाई जाने वाली छोटी और गोलकार सनरशना को नूकलियस की रूप जाना जाता है मतलब यह जो छोड़ी छोड़ी चीज़ होती है इन्हें नुकलियस यह पूरा का पूरा नुकलियस कहलाता है अब क्या है नुकलियस में धागे जैसी सन्रशनाएं होती है यहाँ पर अब यह धागे जैसी सन्रशनाएं होती है जिसे गुर्ण सूत्र या क्रोम करोमोसोंप के रूप में जाना जाता है यहां तक समझ में बात आ गई होगी आपको क्रोमोसोंप क्या होते हैं बिलकुल बात करेंगे इसके बारे में भी तो यह जो छोटे छोटे हैं इस 성공 कर लेते हैं मैं जूम हो होते हैं एक माता-पिता से उसकी संतानों में विरासत के रूप में जो जीन्स ट्रांसफर होते हैं वो यहीं से क्रोमोसोम्स के थ्रू यह गुण सूत्र के थ्रू ट्रांसफर होते हैं ठीक है जीन जीवित जीवों में विरासत की बुन्यादी काई है मतलब जीन है यह जो जो भी मिलता है वो इसी के थुरू मिलता है जीन्स के थुरू मिलता है बास समझे भाई ठीक है अब हमने क्या देखा अगली लाइन में एक जीवित कोशिका में पूरे घटक को प्रोटो प्लाजम के रूप में जाना जाता है जिसमें नाभिक और साइटो प्लाजम सामिल है यानि कि अगर हम पूरी unit की बात करें यह नाभीक हो गया, यह cytoplasm हो गया, इसे complete, यह जो है complete, इसे बोलते हैं protoplasm, इसे बोलते हैं हम protoplasm, complete ओ, ठीके, इसके बारे में बात करेंगे, बिल्कुल करेंगे, आगे देखते हैं यहाँ पर हमने human sales को पढ़ लिया पूरा basic खतम कर दिया human sales का कल को देखेंगे kromosomes क्या होते है micro kandia क्या होता है ठीके ribosome का क्या काम होता है नाभिक के अंदर कौन-कौन सी चीज पाई जाती है क्या जरूरी है वो सारी चीज हम कल देखेंगे अभी इतना समझ में आया कोशिका का का सन्रचना और उसके कारिया है पर ले बताये इतना समझ में आया जो कोशिका के काम और जो भी हमने पढ़ा भी तक समझ मैं बहुत बढ़ wün बढ़ा बहुत बढ़िया मुझे पता चलता रहेना चाहिए भाई आप लोग समझ रहे हैं मज़ा आ रहा है नहीं आ रहा है सबसे तर ज़रूरी है आपको समझ में आना चाहिए देखो हो सकता है ये क्लास जो है थोड़ी सी भारी लगे अभी लोगी देरे देरे इस क्लास में बड़ा मज़ा आने वाला है आपको बहुत्तरीन मज़ा आने वाला है आप बेफिकर रहे हैं इसने आपकी जनरल साइंस की जिम्मेदारी ने ही है कि उसमें आपको कुछ भी confusion नहीं रहेगा questions भी cover करेंगे, सब चीज cover करेंगे हम इसमें से, ठीके, आगे चलते हैं भई, ये देख लिया हमने, अब इसके साथ साथ देख लेते हैं, plant sale, plant sale यहाँ पर देखें भई, यहाँ पर देखें, यह मानव sale है यह मानव sale है और यह plant यानि कि पेड़ो की sale है पादप sale बोलते हैं, इसे पेड़ो की sale ठीके, यह पेड़ो की कोशी का है यह मानव कोशी का है, ठीके मानव कोशी का, अब देखो यह पढ़ लिया हमने भई, यह क्या है मारा, कोशी का जिल्ली पढ़ा इसे हमने कोशी का जिली ठीक है इसे क्या पढ़ा हमने साइटो प्लाज्म इसे क्या पढ़ा हमने नाभिक यह हो गई रिक्तिकाएं जो खाली जंगे होती है और यह सारी चीजों को अभी हमने नहीं पढ़ा इसे कल देखेंगे अब इसी के कंपेरिजन में प्लांट स होती हैं हमारे भी यहां भी मेंब्रेन कोशी का जिल्ली है इसके पास भी कोशी का जिल्ली है लेकिन इसके पास ज्यादा क्या है लेकिन इसके पास ज्यादा क्या है सबसे पहले ज्यादा है हमारे पास सिंगल लेयर है इसके पास डबल लेयर है इसे बोलते हैं सेल वोल यह जि हमारे single है इसके बाद double है इसका क्या यूज होगा बिल्कुल बताऊंगा मैं आप बिल्कुल बताने वाला हूं है ठीक है और और क्या होता है इसके अंदर होती है इसके चाहिए है यो जो ग्रीन ग्रीन सा देख रहे हैं आप जिसकी वज़े से पेड़ों का रंग होता है यह क्लोरो प्लास्ट की वज़े से होता है बास समझवा है इतना तो इसमें दो चीज एक्स्रा हो गई क्या एक तो ऐसमें और उसमें सेल वाल होती है सेल वाल होती है अब आपको ये बात पता चल गई होगी जो पेड़ का बहरी हिस्सा होता है बहरी हिस्सा होता है वो टफ यानि के लकड़ी जैसा क्यों होता है वो इसकी वज़े से होता है ये मजबूत बना देती है क्यों मजबूत बनाती है इसे भी देखेंगे इसे भी देखेंगे सेल वोल की वज़े से होता है वो क्यों होता है अब उसे हम देखेंगे यह मैप देख लें वह एक बार इस मैप को देख ले मैं जूम कर देता हूं और देखें वही दिखराना यह double यह single structure है यह double structure है क्या मेरी बात समझ मारी यह तनी sale bowl किस तरीके से नज़र आ रही हमे ठीक है अब चलते हैं आगे कोशी का जिल्ली पोधो जानवरों की कोशी का को आकार परदान करती है बिलकुल यह जो जिल्ली है सबसे उपर वाली यह आकार परदान करती है पेडों को भी और जानवरों को भी plant sale में sale दिवार sale जिल्ली की अतिरिक आवरन होती है यानि कि इस पर double structure चड़ा होता है double structure ठीक है एक पशुक कोशी का में यह नहीं होती बिलकुल पढ़ लिया हमने sales की दिवार पोधे की कोशी काओं को आकार और कठोरता देती है कठोरता अब पेड़ जो कठोर होता है वो इसी वज़े से होता है बाई क्या मेरी बाद समझ माई जो एक पेड़ कठोर होता है वो इसी वज़े से होता है और क्या करती है sales की दिवार सुरक्षा परदान करती है पोदो की कोशिकाओं को अलग अलग तापमान में उच्छवा की गती में इन सबसे शुरक्षा परदान करती है अब आपको समझ में आगया होगा कि जो sales दिवार है जो हमारी sales वोले उसका क्या काम होता है क्या इतनी बात समझमा इस सब को भाई मेरे भाईयों इतनी बात समझमा इस सब को बिल्कुल किलियर एकदम सेल वोल का क्या यूज है किलियर आगे एकदम समझ में भाई चलिए आगे चलते हैं भाई आंसर कर जा करो यार आप लोग आंसर करोगे तो मेरी हिम्मत बढ़ जाती है तो को आप answer नहीं करोगे तो पता नहीं चलेगा कि क्या समझ में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है आप ध्यान से सुन रहे हैं ध्यान से देख रहे हैं नहीं देख रहे हैं मुझे ये पता होना चाहिए कि आप लोग घ्यान से समझ रहें आप लोगों का ध्यान मेरी तरह है तो सब लोग कमेंट में अंसर करके बता दिया करें और दूसरा भई से शेर जरूर कीजिएगा सब लोग ये सब की responsibility है कि आप लोग इसे शेर कीजिएगा अपने दोस्तों से वर्सब गुरूप में हर इंसान से ताकि वो यहां तक पहुंच सके डेली क्लास होगी हमारी दस बजे डेली क्लास होगी दस बजे बेफिकर रहें इसे आगे चलते हैं बई क्या के रहे बेक्टीरियल सेल जो बेक्टीरिया की कोशिकाएं होती है उसमें भी सेल दिवार होती है उसमें भी सेल दिवार होती है ठीके उसे भी देखेंगे अधिकाएं कोशिकाएं आकार में शुक्ष्म होती है और नगन आखों से दिखाई नहीं देती जो कोशिका है बहुत छोटी होती है इन्हें generally आँखों से देखना possible नहीं है तो ये नंगी आँखों से नहीं दिखाई देती सबसे छोटी कोशिका बेक्टिरिया में पाई जाती है जो 0.10 से लेके 0.5 micrometer तक होती है क्या ये नंगी आँखों से देखना possible है बिल्कुल ली देखी जा सकती इसलिए तो सबसे छोटी कोशिका बैक्टिरिया की होती है अब आप मुझे कमेंट में ये बताईएगा कि सबसे बड़ी कोशिका किसमें पाई जाती है सबसे छोटी बैक्टिरिया में होती है बिल्कुल पता है सबको सबसे बड़ी कोशी का किसमे होती है जल्दी आंसर करेंगे सब लोग बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया शुतुर मुर्ग के अंडे में शुतुर मुर्ग के अंडे में पाई जाने वाली सबसे बड़ी सेल का आकार 170 मीमी से लेके 130 मीमी तक होता है शुतुर मुर्ग के अंडे में बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भई कोशिकाओं का आकार हाला की कोशिकाओं का जो आकार है वो जानवर या पोधे की आकार से कोई संबन्द नहीं है मतलब एक मानव शरीर में कोशिका बड़ी भी हो सकती है चोटी भी हो सकती है मेरी बास समझ मारिए हाँ लोकेश जी हाँ लोकेश जी एप बिल्कुल चल लए और वालों के लिए जरूरी है कर जो आपकार ऐसमmekले आले वाला है यह तो रहों हो उनकम मानव के शरीर या जानवरों के शरीर से कोई संबंद नहीं होता एक आदमी में बड़ी सेल्स भी हो सकती है छोटी भी हो सकती हैं साइस से कोई फर्क नहीं बढ़ता मतलब सेल्स बड़ी होने से इंसान बढ़ा होगा ये कहीं भी possible नहीं है या नहीं है तो याद रखेगा उसके बाद अब नहीं इस map को देखें बई इस map को देखें यह यह जो chloroplast है हमारा यह जो chloroplast है हमारा यह जो chloroplast है असलम जी बिल्कुल याद रखेएगा पटवारी के लिए पुलिस के लिए rs के लिए best class है साइंस की बहुत सारे दीरे-दीरे यह जो हरे हरे से निशान दिख रहे ना यह क्लोरोप्लास्ट होता है ठीक है अब इसमें देखते हैं यह क्या है यह क्या है यह देखें वही पत्ती की कोशिकाओं में यानि के जड़ों की कोशिकाओं अलग होती हैं तने की कोशिकाओं अलग होती हैं और पत्तियों की कोशिक हैं यही कारण है कि पत्तियां हरी भी हो सकती हैं पत्तियां लाल भी हो सकती हैं पत्तियां पीली भी हो सकती है ठीक है कुछ प्लास्टीड हरा रंग दरव्य होता है जिसे क्लोरो फिल के रूप में जाना जाता है जिसे जो हरा रंग होता है इसे क्लोरो प्लास्ट बोलते हैं क्लोरो प्लास्ट बोलते हैं यही मैं बता रहा था आप लोगों को और क्लोरो प्लास्ट ही जो हमारी पत्या है वो हरे रंग की बन जाती है उसी की वज़े से अगर पत्ती में लाल रंग होगा तो लाल पत्ती बन जाएंगी अगर उसमें हमारा जो प्ल प्राप्स करने में मदद करता है क्या मेरी बास समझ माई कोई ऐसा है जिसे क्लास में कोई कंफिएजन हो बस इतना ही हमें पढ़ना था आज की वर किल को सी डिटेल पढ़ेंगे कल की पूर्श सकते हैं, बिलकुल पूर्श सकते हैं, कोई बात नी, कोई बात नी, कोई बात नी, कै इतना समझ में आया भाई, कै इतना समझ में आया जो मैंने पढ़ाया, PNG, सपना जी, जो मैं सब लोगों की जिले में जानता हूँ या नहीं जानता, आप लोगों को समझ में आय यह नहीं आया मज़ा आया उम्मीद है कि सब को क्लास अच्छी लगी होगी और आप लोगों को क्या करना है बस इस क्लास को एक तो जिन लोगों ने अभी सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा भाई जिन लोगों ने घंटा नहीं बजा लीजेगा बहुत जरूरी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा लाइक और शेर जरूर कमेंट करके बताईएगा कि वीडियो कैसी लगी शेर जरूर कीजेगा अपने दोस्तों से और लाइक करना कोई मत भूलिएगा इसकी पीडियेफ आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं इसकी पीडियेफ आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी ठीके? मेरी बास समझ माई भई चलिए बस किलास यहीं रोकते हैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद ग्यारा बजे जो हमारे प्लस वाले बच्चे हैं अभी उनसे ग्यारा बजे मिलते हैं हम पॉलिटी की क्लास में आप लोग मुस्कुराते रहें पढ़ते रहें बढ़ते रहें और अच्छा करें अपनी लाइफ में ठीके? मुस्ते जुडने के लिए आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं प्लस में आने के लिए जहां पर आपको जबर्दस्त क्लास मिलेंगी पॉलिटी की हिस्ट्री की बढ़िया क्लास मिलेंगी तो इसका भी धियान रखने आप लोगों को मुझे अगर सपोर्ट करना चाहते हैं प्लस करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद खुश रहें होली मनाएं अच्छे से और अच्छा करें अपनी लाइफ में धन्यवाद आप लोगों का भाई